Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, NDTV की ओर से मार्च क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंड अलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है, क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का, जो कि आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेफ्ट में स्टैंड अलोन, राइट में कंसोलिडेटेड नंबर लैक्स में है। पहले कंसोलिडेटेड कवर करेंगे। इनकम है 118.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 100 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 69.6 करोड़ का इनकम है। Income quarter on quarter year on year दोनों की इंक्रीज होता हुआ नजर आ रहा है। एक्सपेंसेस 127 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 110 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 85 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, जो कि quarter on quarter year on year के एक्सपेंस भी इंक्रीज किया है इनकम के अकॉर्डिंग। लेकिन मार्च 23 क्वार्टर में कंपनी को अगर देखा जाए तो एक्सेप्शनल आइटम्स में 11.7 करोड़ का गेन हुआ था, जिसके कारण कंपनी को जो है लॉसेस रिकवर किया। लेकिन इस बार देखिए तो वैसा कुछ नहीं हुआ, जिसके कारण लॉसेस है 8.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 9.9 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 3.5 करोड़ का लॉस है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो रिकवर है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में डाउन देखने को लॉसेस इंक्रीज किया। और रीजन क्या है कि मार्च 23 क्वार्टर में एक्सेप्शनल आइटम्स में गेन हुआ था। अगर हम बात करें आज कंपनी के नेट प्रॉफिट लॉस की बात करें तो इस बार का लॉस है 8.6 करोड़ का और पिछले क्वार्टर में 10 करोड़ का लॉस है और मार्च 23 क्वार्टर में 1 करोड़ का लॉस है। जो कि इस बार लॉसेस अगर देखा जाए तो गाइज यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो रिकवर है, ईयर ऑन ईयर में डाउन देखने को मिला है, लॉसेस इंक्रीज कर रही है और यही रीजन है एक्सेप्शनल आइटम्स जो कि मार्च 23 क्वार्टर में गेन हुआ था। EPS minus one point three one rupees का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ये रिकवर किया लेकिन ईयर ऑन ईयर में डाउन देखने को मिला है। अगर हम बात करें इस कंपनी का फिनेंशियल रिजल्ट का और फाइनेंशियल ईयर का रिजल्ट देखेंगे तो कंपनी का इनकम है 392.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में सॉरी 23 में 399.7 करोड़ का इनकम है, जो कि बहुत बड़ी फॉल देखने को मिला है। एक्सपेंसेस 412.9 करोड़ का, 23 में 348.7 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। देखिए इनकम डाउन और एक्सपेंसेस इंक्रीज किया है, जिसके कारण लॉसेस यहाँ पे जो है बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है। 20 करोड़ का लॉस है और 23 में 63 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है, जो कि बहुत ज़्यादा फॉल देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट लॉस कंपनी का इस बार पेश हुआ। अगर हम यहाँ पे नेट प्रॉफिट लॉस की बात करें तो 21 करोड़ का लॉस है और 23 में 52.9 करोड़ का प्रॉफिट है। बहुत ज़्यादा फॉल देखने को मिल रही है। EPS minus three point one four rupees का, जो कि 23 से बहुत ज़्यादा फॉल नज़र आ रहा है। तो गाइस कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स अगर देखा जाए तो क्वार्टर एंडेड में इनकम बहुत अच्छी ग्रोथ है, बट फाइनेंशियल ईयर का फाइनेंशियल ईयर एंडेड का इनकम में डाउन है यहाँ पे। और लेकिन अगर हम प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पे लॉसेस जो है क्वार्टर एंडेड में क्वार्टर ऑन क्वार्टर में रिकवर किया, ईयर ऑन ईयर में डाउन है, क्योंकि एक्सेप्शनल आइटम से मार्च 23 क्वार्टर में गेन हुआ था और इस बार वैसा कुछ नहीं हुआ। और लेकिन फाइनेंशियल ईयर एंडेड का भी लॉसेस इंक्रीज कर रही है। तो गाइज यहाँ पे कंसोलिडेटेड उतना अच्छा रिजल्ट पेश नहीं किया है। अगर हम फाइनेंशियल ईयर एंडेड की बात करें, इनकम में 78 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 68 करोड़ का और स्टैंड अलोन में, और मार्च 23 क्वार्टर में 45.4 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। एक्सपेंस हुआ है 85 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 74 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 52.7 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। एक्सपेंसेस क्वार्टर ऑन क्वार्टर में बहुत ज़्यादा हुआ, इसके कारण लॉसेस इंक्रीज हुआ। ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंसेस में इंक्रीज किया इनकम के अकॉर्डिंग, लेकिन यहाँ पे लॉसेस फिर भी देखने को मिला। और यहाँ पे आफ्टर टैक्स लॉस है 6.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 6 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 3.3 करोड़ का प्रॉफिट है। Quarter on quarter, year on year दोनों में बहुत बड़ी फॉल देखने को मिला है। EPS minus one point zero five rupees का quarter on quarter, year on year दोनों में फॉल होती हुई नजर आ रही है। तो गाइस कंपनी का ओवरऑल रिजल्ट अगर देखा जाए ना तो बहुत ही वीक रिजल्ट पेश किया, बहुत ही वीक रिजल्ट देखने को मिला, क्योंकि लॉसेस इंक्रीज कर रही है। इनकम में देखिए इनकम तेजी है बट लॉसेस इंक्रीज करता हुआ नजर आ रहा है, तो इसलिए गाइस कंपनी जो सो उतना अच्छा रिजल्ट पेश नहीं किया। और इसके शेयर की बात करें तो 237.6 रुपीज़ पे आज क्लोज हुआ है और 1.26% का इंक्रीज किया है। और गाइस कंपनी के शेयर में अगर देखा जाए तो बाउंस बैक किया है, लेकिन बाउंस बैक करने के बाद भी गाइस कंपनी के शेयर में मंडे के दिन फॉल होने के चांसेस ज़्यादा है, क्योंकि लॉसेस इंक्रीज होता हुआ नजर आ रहा है। भले इनकम इंक्रीज है, वो भी सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे इनकम इंक्रीज है, आ, लेकिन लॉसेस जो है वो आ, मतलब कि इंक्रीज हो रहा है, मतलब कि लॉसेस इंक्रीज हो रहा है और इनकम भी इंक्रीज हो रही है, तो इसलिए गाइस एवरेज देखने को मिला और इसलिए मंडे के दिन इसमें फॉल देखने को मिल सकती है। वन मंथ में 11.89% का प्रॉफिट मिल चुका है, वन वीक में 9.22% का प्रॉफिट मिल चुका है, तो इसलिए गाइस यहाँ से प्रॉफिट बुकिंग होना चालू हो जाएगा। तो अगर आपने इसको होल्ड कर रखा है गाइस, आपको अगर प्रॉफिट में है तो आप प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हैं। अगर आप एंट्री लेने का सोच रहे हैं गाइस, फ्रेश एंट्री, तो मैं कहूँगा थोड़ा सा वेट कीजिए, वेट कीजिए गाइस करेक्शन होने का, क्योंकि कंपनी को भले बाउंस बैक किया है लेकिन फिर भी गाइस रिजल्ट के अगर कंपेयर करेंगे तो गाइस कंपनी के शेयर में फॉल हो सकती है। तो हम लोग जो है वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.